दोस्तो किसी ने बहुत अच्छी बात कही है कि बहुत पापर बेलने पड़ते हैं सफल होने के लिए ये कोई मैगी नहीं है जो दो मिनट में बन जाए और जीतने वाले कभी बहाने नहीं बनाते और बहाने बनाने वाले कभी जीतते नहीं और दोस्तो कोई आपको बुरा कहे तो कहने दो क्योंकि आदमी अच्छा था ये सुनने के लिए मरना पड़ता है और वो रहिए जो आप हैं और वो कहिए जो आप महसूस करते हैं क्योंकि जो लोग बुरा मानते हैं वो माईने नहीं रखते और जो लोग माईने रखते हैं वो कभी बुरा नहीं मानते और दोस्तों समय के पास इतना समय नहीं होता कि वो आपको दुबारा समय दे सके इसलिए आपको जब भी मोका मिले या जिन्दगी में बड़े मोके मिले तो उसका फायदा उठाना कभी न भूले और हम कड़वी गोली को जल्दी से कटक जाते हैं परन्तु मीठी चोकलेट को बहुत चबा चबा कर खाते हैं इसी तरह जीवन में बुरे समय को जल्दी भूले और अच्छे समय का खूब आनंद उठाएं और दोस्तो एक समझने वाली बात है कि जब तालाब भरता है तब मचलियां चीटियों को खाती है और जब तालाब खाली होता है तब चीटियां मचलियों को खाती है अथार्थ मोका सब को मिलता है बस अपनी बारी का इंतिजार करें और कामियाब होना है तो महनत करो क्योंकि किस्मत तो जुए में आजमाई जाती है और खुद को एक सोने के सिक्के जैसा बना के रखिए क्योंकि जो अगर नाली में भी गिर जाए तो उसकी कीमत कमना हो और लाइफ एक गेम है ये आप पर डिपैंड करता है कि आपको इसका खिलाडी बनना है या खिलो ना और अगर कभी कहीं आपको लगे कि आप कुछ कर नहीं सकते तो वहाँ आप एक चीश कर सकते हैं और वो है कोशिश और जिंदगी में चुनोतियां हर किसी के हिस्से में नहीं आती क्योंकि किस्मत बिकिस्मत वालों को ही आजमाती है और लाइफ में कभी वो मत बनो जो भीड में खड़ा होता है बलकि वो बनो जिसके लिए भीड घड़ी होती है क्योंकि हर ताज सिर के लिए होता है लेकिन हर सिर ताज के लिए नहीं होता उसके लायक बनना पड़ता है और जो आपकी जिन्दगी में खील बनकर बार बार चुबे उसे एक बार हतोड़ी बनकर ठोक देना चाहिए और सुख और दुख में कोई साधा अंतर नहीं जिसे मन सुविकारे वे सुख है और जिसे असुविकारे वे दुख है सारा खेल हमारी स्विकृती और अस्विकृती का ही होता है और जब तक किसी को आप से मतलब है तब तक उनके लिए आप से अच्छा इंसान कोई हो नहीं सकता और किसी के सहारे खुश होना सिर्फ तसलिया है और तसलिया सिर्फ कुछ दिन तक ही होती है और रिष्टों को वक्त पर वक्त देना उतना ही जरूरी है जितना पोधों को वक्त पर पानी देना क्योंकि अगर रिष्टों को वक्त और पोधों को पानी ना दिया जाए तो दोनों ही मुर्जा जाते हैं और मरियादा से बाहर जाकर की गई मदद सदाही कस्टों का कारण बनती है और जाकने के लिए सबसे बहतर चीज अपना गिरेवान है और रहने के लिए अपनी उकात से जादा बहतर कुछ भी नहीं और इतने कामियाब तो जरूर बनो कि जो मजाक उड़ाते हैं वे शर्मिन्दा हो जाए और अजीब सोदागर है ये वक्त भी जवानी का लालच देकर बचपल ले गया और अमीरी का लालच देकर जवानी ले जा रहा है और अंत में बस इतना कहना चाहता हूँ कि आँख में गिरे कंकर की तरह होते हैं कुछ लोग जो चुपते भी रहते हैं और हम उन्हें निकाल भी नहीं पाते तो दोस्तों मुझे अमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं मैं आप सभी लोगों के सारे कमेंट्स जरूर पड़ता हूँ और इस वीडियो को एक लाइक करना बिलकुल ना भूले तो मैं मिलूंगा आप सबसे अगली वीडियो में तब तक के लिए मोटिवेशन नंतरा साइनिंग आफ